हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का दिल्ली Airport से जुड़ी हुई इस वक्त की इस बड़ी अपडेट में। आपको बता दें कि जो लोग भी अब एक दिसंबर के बाद दिल्ली Airport पर ट्रैवल करके आ रहे हैं, उन सभी लोगों के लिए ये कंपलसरी कर दिया गया है कि जब तक वो कोरोना वायरस का टेस्ट नहीं कराते हैं, उसका रिजल्ट नहीं आ जाता, तब तक वो एयरपोर्ट से बाहर नहीं निकल सकते हैं। यहाँ पर इस नियम के चलते इस समय इंटरनेशनल पैसेंजर्स के लिए काफ़ी बड़ी समस्या सामने आ चुकी है, क्योंकि एयरपोर्ट पर लंबी लंबी लाइनें लग रही है और पैसेंजर्स को एयरपोर्ट से बाहर निकलने में काफ़ी लंबा समय लग रहा है। इसको लेकर कई सारे लोग जो हैं ट्विटर पर आकर भी लिख रहे हैं। ट्विटर पर यहाँ पर लोगों ने लिखा है कि बहुत सारे लोग यहाँ पर लंबी लंबी लाइनों में लगे हुए हैं, जिस कारण से जो लोग कोरोना वायरस पॉजिटिव नहीं भी हैं उन लोगों में भी कोरोना वायरस पॉजिटिव होने का खतरा फैल रहा है। आपको बता दें कि यहाँ पर कई सारे लोग ट्विटर पर आ रहे हैं और उन्होंने इसके बारे में लिखा है कि जब एयरपोर्ट पूरी तरीके से तैयार नहीं है तो भारत सरकार को इस तरीके का नियम लागू नहीं करना चाहिए, क्योंकि आम लोगों को इससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। इसके साथ साथ यहाँ पर एयरपोर्ट की तरफ से जानकारी शेयर करके भी बताई गई है कि यदि आप लंबा इंतज़ार नहीं करना चाहते हैं तो आप चार हज़ार रुपये वाला टेस्ट करा सकते हैं। चार हज़ार रुपये वाला जो टेस्ट है, जिसको रैपिड कोरोना वायरस टेस्ट भी बोला जाता है, उस टेस्ट को कराने का जो समय है वो 90 मिनट्स का बताया गया है। 90 मिनट्स में आपको रिजल्ट दे दिया जाएगा और उसके बाद आप अपने घर जा सकते हैं या फिर आप अपनी कनेक्टिंग फ़्लाइट से किसी और एयरपोर्ट के लिए भी ट्रैवल करके जा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर एयरपोर्ट की तरफ से जानकारी दी जा रही है कि आप चार हज़ार रुपये वाला टेस्ट करा सकते हैं, जिसमें आपको जो रिज़ल्ट है वो डेढ़ घंटे में दिया जाएगा। यदि आप लंबा इंतज़ार कर सकते हैं तो आप जो है पाँच सौ रुपये वाला टेस्ट करा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर भारत सरकार के द्वारा जो नया नियम लागू किया गया है उससे आम लोगों को काफ़ी ज़्यादा समस्या आ रही है और इसके साथ साथ उनको एक्स्ट्रा पैसा भी देना पड़ रहा है कोरोना वायरस टेस्ट कराने के नाम पर। आप लोगों का इसके ऊपर क्या कहना है? क्या भारत सरकार और एयरपोर्ट की तरफ से ये जो चार हज़ार रुपये वाला जो टेस्ट का नियम लागू किया गया है, क्या वो रखना चाहिए या फिर उसको फ्री ऑफ कॉस्ट कर देना चाहिए? आप अपने विचार जो हैं नीचे कमेंट्स करके बता सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि भारत में जो कोरोना वायरस टेस्ट के नाम पर पाँच सौ रुपये और चार हज़ार रुपये वसूल किए जा रहे हैं, वही कोरोना वायरस का टेस्ट यदि आप दुनिया के दूसरे देशों में कराते हैं तो दुनिया के दूसरे देशों में ये कोरोना वायरस का टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट भी किया जा रहा है। जैसे कि सऊदी अरेबिया और यूएई, इन सभी देशों में कोरोना वायरस टेस्ट कराने का खर्चा नहीं लगता है। वहीं यदि आप भारत में कराते हैं तो कोरोना वायरस टेस्ट के नाम पर आपसे चार हज़ार रुपये तक वसूल किए जा रहे हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों का क्या कहना है इस नियम के बारे में, जो कि एयरपोर्ट पर पैसेंजर्स को सामना करना पड़ रहा है और उनको एक्स्ट्रा पैसे भी देने पड़ रहे हैं।